dictation start होगा पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। सड़कें देश के विकास एजेंडे और अर्थव्यवस्था को गतिशील बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। हालांकि सड़कें विकास में तभी योगदान दे सकती हैं जब वे यात्रियों के लिए सुरक्षित हों। हर दिन लाखों लोग एक्सप्रेसवे से लेकर ग्रामीण सड़कों का उपयोग करते हैं। दुर्भाग्य से उनमें से कुछ सड़क दुर्घटना के शिकार होकर गंभीर रूप से घायल या असमय काल का ग्रास बन जाते हैं। दुनिया में सड़क दुर्घटनाओं में होने वाली मौतों की संख्या में भारत पहले स्थान पर है। इसके बाद चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका का स्थान है। 2018 में विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा प्रकाशित report global status report on road safety के मुताबिक भारत में सड़क दुर्घटनाओं में प्रतिवर्ष लगभग डेढ़ लाख लोगों की मौत दर्ज होती है। प्रति एक लाख जनसंख्या पर तेईस लोगों की मौतें होती हैं, जो कि दुनिया में सड़क दुर्घटना से संबंधित मौतों का लगभग ग्यारह प्रतिशत है। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय द्वारा प्रकाशित वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार राष्ट्रीय राजमार्ग देश के सड़क का दो पॉइंट तेरह प्रतिशत हिस्सा साझा करते हैं, लेकिन 2015 से 2019 तक की वार्षिक औसत सड़क दुर्घटनाओं और मौतों में उनतीस पॉइंट छः प्रतिशत हिस्सा है। इसी प्रकार राज्य राजमार्ग और प्रमुख जिला सड़कें देश के सड़क तंत्र का क्रमशः तीन और तिरासी प्रतिशत हिस्सा साझा करते हैं, जबकि वार्षिक सड़क दुर्घटनाओं में होने वाली मौतों का तियालीस पॉइंट चार और सत्ताईस प्रतिशत हिस्सा साझा करते हैं। ग्रामीण सड़क दुर्घटनाओं में मौतें शहरी सड़कों की तुलना में लगभग दोगुनी हैं। 2019 में लगभग सड़सठ फीसद सड़क दुर्घटनाएं और साठ फीसद मौतें ग्रामीण इलाकों में हुई। यानी ये हादसे न केवल बड़ी तादाद में जन क्षति की वजह बनते हैं, बल्कि इनसे देश की अर्थव्यवस्था को भी भारी नुकसान होता है।
उपरोक्त आंकड़े इसलिए चिंताजनक हैं क्योंकि इतने लोग आपदाओं, आतंकवादी हमलों या फिर अन्य संघर्षों में भी नहीं मारे जाते, जितने सड़क दुर्घटनाओं में असमय अपनी जान गंवा बैठते हैं। फर्क यह है कि आतंकी हमलों जैसी घटनाओं में मारे गए लोगों की गिनती होती है, लेकिन हादसों में जान गंवाने वालों के आंकड़े हमें परेशान नहीं करते। विधि आयोग की एक रिपोर्ट के मुताबिक अगर सड़क दुर्घटना के एक घंटे के भीतर घायलों को अस्पताल पहुँचा दिया जाए या उन्हें आपात चिकित्सा मिल जाए तो करीब 50 प्रतिशत की जान बचाई जा सकती है। लेकिन जागरूकता के अभाव में बहुत सारे लोगों की जान इसलिए चली जाती है कि घटना स्थल पर मौजूद लोग अपनी कानूनी कार्रवाई के डर से घायल व्यक्ति को समय रहते आपातकालीन चिकित्सकीय सुविधा प्रदान कराने में हिचकते हैं। प्रमुख तौर पर सड़क हादसों के पीछे तेज गति और लापरवाही से वाहन चलाना, यातायात नियमों की अवहेलना को कारण माना जाता है। इनके अलावा टूटी फूटी सड़कें, विषम और मिश्रित यातायात की स्थिति, निगरानी की बुनियादी ढांचे की अनुपस्थिति, अनुचित सड़क डिजाइन, खराब दृश्यता विशेषकर रात को और कोहरे के मौसम में, सड़क सुरक्षा उपादान, sign board, road marking, crash barrier, reflector आदि का अभाव भी सड़क दुर्घटना का बड़ा कारण है। सड़क परिवहन की मांग को पूरा करने के लिए वाहनों की संख्या और सड़क नेटवर्क की लंबाई में बीते वर्षों में काफ़ी वृद्धि हुई है। देश में सड़क नेटवर्क के विस्तार, गाड़ियों की संख्या में वृद्धि और शहरीकरण का नकारात्मक पक्ष सड़क दुर्घटनाओं में हो रही वृद्धि के रूप में सामने आया है। सड़क दुर्घटना देश में मृत्यु और विकलांगता के प्रमुख कारणों में से एक है, जिसकी देश को भारी सामाजिक आर्थिक लागत चुकानी पड़ती है।
आंकड़ों के अनुसार भारत में प्रतिवर्ष सड़क दुर्घटनाओं के कारण होने वाला नुकसान देश के सकल घरेलू उत्पाद का लगभग तीन प्रतिशत है। व्यक्तिगत और राष्ट्रीय स्तर पर सड़क सुरक्षा के महत्व को समझते हुए सभी हितधारकों के सामूहिक प्रयास से सड़क दुर्घटनाओं और मृत्यु दर में कमी लाई जा सकती है। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय द्वारा सड़क सुरक्षा में सुधार और लोगों में सड़क सुरक्षा के प्रति जागरूकता लाने के लिए विभिन्न स्तरों पर योजनाएँ कार्यान्वित हैं। इनके अलावा राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा नीति के तहत कुछ नीतिगत उपायों को अमली जामा पहनाया गया है। जैसे सड़क सुरक्षा सूचना डेटाबेस की स्थापना, बुनियादी ढांचे को उन्नत बनाना, सुरक्षा कानूनों का प्रवर्तन आदि किया गया है। पर अब भी कुछ बेअदब लोग अपनी अवांछनीय गतिविधियों से बाज नहीं आते और सड़क पर जाने अनजाने खुद की और दूसरे लोगों की जान जोखिम में डालते हैं। सार्वजनिक परिवहन व्यवस्था को सुदृढ़ करते हुए और उचित वैज्ञानिक साक्ष्य आधारित परिवहन नीतियों के माध्यम से लोगों के सफ़र को सुगम और सुरक्षित बनाया जा सकता है। अगर व्यक्ति शराब पीकर गाड़ी चलाता है तो इलेक्ट्रॉनिक सेंसर के माध्यम से गाड़ी के इंजन को बंद किया और संभावित दुर्घटना को होने से बचाया जा सकता है। समाप्त।